Hello good morning friends, Devbhoomi education point में आपका स्वागत है। आप जानते हैं दोस्तों, आने वाले 8 अगस्त को Uttarakhand LT का एग्ज़ाम है, जिसमें हम समझेंगे कितने लोग लगभग इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं और ये परीक्षाएं कहां-कहां पर इसके केंद्र बनाए गए हैं। कुछ दो चार चीज़ें हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, माध्यमिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक यानी एलटी के 1431 पदों की भर्ती में इक्यावन हज़ार से अधिक कैंडिडेट लिखित परीक्षा देने वाले हैं और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने उम्मीदवारों को आवेदन पत्र जारी कर दिए हैं और आप लोगों ने संभवतः डाउनलोड भी कर लिए होंगे। कई लोगों के कमेंट्स मेरे पास आ रहे हैं कि सर डाउनलोड नहीं हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है। लेकिन भैया हमने बहुत सारे एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए, धूमधाम से डाउनलोड हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। लेकिन आप लोगों को पता नहीं क्यों दिक्कत आ रही है, या तो आप कोई उसमें डिटेल्स सही नहीं डाल रहे हैं, कुछ न कुछ मिस्टेक है, या फिर वो डाउनलोड हो जा रहा है लेकिन आपको दिखाई नहीं दे रहा है। आप अपनी फाइल मैनेजर में जाके या जहाँ पर भी आपकी स्टोरेज का जो भी सिस्टम है वहाँ पर को आप देख सकते हैं उसको। अगर फिर भी नहीं हो पा रहा है, फाइनली आप हार चुके हैं, तो आप साइबर कैफ़े में जहाँ से प्रिंट आउट निकालने जाएंगे वहीं पर उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए। और इसमें जो है लगभग जो है प्रदेश भर में पिचानबे केंद्र बनाए गए हैं पूरे उत्तराखंड में, जहां पर एग्ज़ाम आपको देने हैं, इसके सेंटर बनाए गए हैं। चयन आयोग के सचिव संतोष बड़ोनी ने ये बताया कि लिखित परीक्षा के लिए इक्यावन हज़ार एक सौ सत्तावन उम्मीदवारों के आवेदन आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दिए गए हैं। परीक्षा के लिए पूरे प्रदेश में पिचानबे केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें देहरादून में पंद्रह बनाए गए हैं और हल्द्वानी में सबसे ज़्यादा सोलह सेंटर बनाए गए हैं। हरिद्वार में दस बनाए गए हैं, पौड़ी, टिहरी, रुद्रप्रयाग, चमोली, चंपावत में चार चार बनाए गए हैं और उत्तरकाशी में सात सेंटर बनाए गए हैं। अल्मोड़ा में नौ, पिथौरागढ़ में छः, उधम सिंह नगर में नौ और बागेश्वर जिले के तीन केंद्रों पर परीक्षा होनी है। और सचिव ने ये भी बताया कि परीक्षा दो पाली में है, सुबह दस बजे से बारह बजे और शाम की जो पाली में एग्ज़ाम होगा वो दो बजे से चार बजे तक का एग्ज़ाम होने वाला है। अब सारी समस्याएं यहाँ पर दूर हो गई हैं, क्योंकि उस समय लग रहा था कि एडमिट कार्ड कब आएंगे, क्योंकि एडमिट कार्ड जल्दी आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग बंदा जो है तैयार रहता है एग्ज़ाम देने के लिए, जिसको दूर से आना है या कहीं से भी अपनी व्यवस्था वो कर कुछ दिन पहले ही कर लेते हैं। तो अभी ये हमने आपको बता दिया एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ बनाए गए हैं और इक्यावन हज़ार एक सौ सत्तावन कुल उम्मीदवार हैं जो एग्ज़ाम देने के लिए इसमें मतलब कुल मिला के रजिस्टर्ड हैं। अब देखना होगा कितने लोग एग्ज़ाम देने के लिए उपस्थित होते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद।